सब्सक्राइम किजिए स्मार्ट टेकिनफो चनल को और पहला बंद वह यह लिटिस टेकना से सुड़ेओ सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो यह है और आप देखरें स्मार्ट टेकिनफो और मैं हूँ उजवल तो आएए यह वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि और इसकी क्या है और इसकी क्या होई रेंट से और यह कहां पर आपको मिल रहा है और यह किसलिए शूमी के नोटफार प्रो से डिर्कली टक कर रहा है यह कॉम्पिट कर रहा है तो आईए मैं आपको डिटेल में बताता हूं तो फस्ट आफ़ल दोस्तों मैं आपको बताने चाहता हूं इसका जो हैलेड फिचर है वह है फास दोसने मैंच की बैटरी कुछ ज्यादा आए इसलिए मैंक्स इसका नाम दिया गया है तो इसमें फास चार्ज को सपोर्ट के साथ दिया गया है जो काफी अच्छा है काभिलत तारीफ है तो आईए डिटेल में आपको बताऊंगा कि यहां पर फस्ट आफ़ल मैं आपको इसके आफर के बारह मैं बताऊं इसमें दो ग्रेंट्स लॉंच किये गया है दोस्तों एक है 3GB RAM 32GB inbuilt जो 10,999 रुपे में मिलेगा और एक है 4GB RAM 64GB inbuilt जो 12,999 रुपे में मिलेगा और यह आपको आवेलेबल होगा दोस्तों केवल सिर्फ फ्लिपकाट पर और फ्लिपकाट पर कुछ ओफर्स दिये जा रहे है दोस्तों यह mobile protection के लिए और वो offers में सिर्फ 49 रुपे आपको देना है और एक साल तक आपको इसमें protection मिलेगा जिसमें broken screens आएगा, liquid damage आएगा, hardware and software faults आएगा, etc, etc, जो भी होगा तो दोस्तों यह सिर्फ 49 रुपे में मिलेगा और बजाच का फिंसर्व काट रहा तो इमाइक कास्ट बिल्कुल कि आपको जितना है उतना ही लगेगा, बिल्कुल एक्स्टा नहीं लगेगा, तो यह अच्छी offers है, तो आएए मैं आपको इसके specifications आपकी यहां पर डिटेल मे है दोस्तों, इसके जो display है दोस्तों 5.99 इंच का full HD display दिया गया है, जो काफी अच्छी है, IPS display दिया गया है, full view display है, 18.9 expert ratio का, और जहां तक प्रोसेसर की बात हती है दोस्तों, वह है Qualcomm का Snapdragon latest processor 686 Sock, जो काफी अच्छा processor माना जाता है, जिसमें Adreno आपको मिलेगा 509 पास्ट न और दो camera's मिलेंगे आपको, एक होगा 16, 13 megapixel का और एक होगा 5 megapixel का, दोनों का जो है, उस aperture दिया गया, 2.2 aperture दिया गया है, जिसमें 5 megapixel जो है, वो secondary depth sensing के लिए sensor के लिए रखा गया है, जी हाँ दोस्तों, जिससे आप आसानी से portrait mode capture कर सकते हो, जिसमें पीछे की और का आप blur कर के सामें focus कर सकते हो, किसे भी object को, या खुद को, तो यह काफी अच्छी लालो ज्यादा fashion चल रहा है, तो यह इसमें आपको मिल जाएगा आसानी से, फ्रेंट कैमेरा है, जो सेल्फी कैमेरा है, जिसका aperture है 2.0, बट यहाँ पर सेल्फी का एक खास इसमें कहा गया है, दोस्त यहाँ पर दोनों पीछे के और सामें के और जो कैमेरा से, इसमें soft light LED flash लगे वे, जिससे आपके हर पिक्स जो capture आपको रोगे, वो काफी clear और ज्यादा अच्छा और focus दिखेंगे, ज्यादा natural दिखेंगे, ऐसा कंपनी का दावा है, दोस्तु यह जो है, इसमें आपको SD card, dedicated card अलग साएगा, जी हाँ, मिन्स दोनों SIM card भी बढ़ेंगे और SD card भी आएगा, और जो SD card रहेगा, वो 256 GB तक expand आप आसानी से कर सकते हो, इसा कंपनी का दावा है, तो दोस्तु यहाँ पर 10 wattage का चार्चा दिया गया है, फास उन इमेज के बैटरी है, जो काफी काभी करनेक्टिविटी के options में यहाँ पर आपको 4G, LTE, इंडिया के सभी brands बिलेंगे, सभी brands आवालेबल हैं इंडिया के 4G के, जिसमें old TV आ रहेगा, 802.11, AB, GDN, Wi-Fi, Wi-Fi Direct, Bluetooth 4.2, with aptX, GPS, audio, GLONASS, micro USB, 3.5mm jack इसमें आपको मिलेगा, सभी sensors इसमें आवालेबल देगे, यहाँ तक की phase unlock sensor भी इसमें आवालेबल है, दोस्तों, तो यह काफी अच्छी बात है, इतना low budget end mobile में, सभी इतने कुछ functions और features दिये गए है, fingerprint sensor भी दिये गया है, dimension जो है, दोस्तों इसका 8.61 mm इसका थिकने इस बताया जा रहा है, और जब कि इसका जो weight है, वो सिफ 180 grams इसका weight है, जिहा काफी अच्छा लगा, काभिले तारीफ है, चो दोस्तों, यह था एक छोटा सा वीडियो, आउसर Zenfone Max Pro M1 पे, अगर से मेरा वीडियो आपको पसंद आथा तो फ्लीज एक like कीजिए, share कीजिए, और comments करना ना भूले ज़रूर comments कीजिए, कि आपको Zenfone Max Pro M1 पसंद आया, या Shumika Note 5 Pro पसंद आया, दोनों में से क्या पसंद आया, प्लीज, comments कीजिए, और यह mobile आपको पसंद आथा, प्लीज, एक like ज़रू कीजिए, hit के साथ, और thanks for watching this video, have a nice day, bye-bye, Jai Hin